नमस्कार, आपके साथ मैं हूं प्रीति श्रीवास्तव। स्वागत है आपका N27 news में। कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण सिंह के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे पहलवानों को अब UWW का समर्थन मिला। UWW ने पहलवानों को हिरासत में लिए जाने की निंदा की है। साथ भारतीय कुश्ती महासंघ का चुनाव 45 दिनों के अंदर कराने का निर्देश दिया है। चुनाव नहीं होने पर UWW ने भारतीय कुश्ती महासंघ को निलंबित करने की धमकी भी दी है। अपनी नई योजना के अनुसार प्रदर्शनकारी पहलवान अपने मेडल गंगा में प्रवाहित करने हरिद्वार पहुंचे थे। हरिद्वार में किसान नेता राकेश टिकैत के समझाने के बाद पहलवान मेडल को बिना गंगा में प्रवाहित किए वापस लौट गए। WFI के प्रमुख और भाजपा सांसद बृजभूषण सिंह द्वारा कथित यौन उत्पीड़न की जांच के परिणामों की कमी पर अपनी निराशा व्यक्त करते हुए यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने कहा कि आरोपों की गहन और निष्पक्ष जांच होनी चाहिए। UWW ने कहा कि वो पहलवानों के साथ उनकी स्थिति और सुरक्षा के बारे में पूछताछ करने के लिए एक बैठक आयोजित करेगा और उनकी चिंताओं के निष्पक्ष और न्यायपूर्ण समाधान के लिए समर्थन की पुष्टि करेगा। UWW ने कहा कि 45 दिनों की समय सीमा के अंदर WFI का चुनाव होना चाहिए। ऐसा करने में विफल रहने पर UWW को महासंघ को निलंबित करना पड़ सकता है। UWW ने अपने बयान में आगे कहा कि इन अंतिम दिनों की घटनाएं और भी अधिक चिंताजनक है कि पहलवानों को विरोध मार्च शुरू करने के लिए पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया गया और स्थायी रूप से हिरासत में लिया गया। जिस साइट पर वो एक महीने से अधिक समय से विरोध कर रहे थे उसे भी अधिकारियों ने खाली करा दिया। UWW पहलवानों को हिरासत में लिए जाने की कड़ी निंदा करता है और अब तक की जांच के परिणामों की कमी पर निराशा व्यक्त करता है। UWW ने संबंधित अधिकारियों से आरोपों की गहन और निष्पक्ष जांच करने का आग्रह किया है। बता दें कि रविवार को जब पहलवानों ने नए संसद भवन की ओर मार्च करने की कोशिश की तो उन्हें दिल्ली पुलिस ने हिरासत में ले लिया। पुलिस ने प्रदर्शनकारियों के खिलाफ शिकायत भी दर्ज की। अभी के लिए इतना ही। देखते रहिए N27 news.
आप देख रहे हैं N27 news, पकड़ हर खबर पर।